Hi everyone, welcome to my channel. Recently मेरे बच्चे के स्कूल में ड्राइंग कंपटीशन था और मैंने उसके लिए एक ड्राइंग सेलेक्ट किया था जिसका फ़ोटो आप देख सकते हैं। उसको देखने के बाद मेरी बेटी का रिएक्शन था कि ये मुझसे नहीं हो पाएगा, बट फाइनली एक हफ्ते के प्रैक्टिस के बाद उसने मुझे ये ड्राइंग बनाकर दिखाया कंपटीशन के एक दिन पहले। तो कैसे ये पॉसिबल हुआ, किस तरह से उसका Confidence बिल्डअप हुआ, वही मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगी और इन्हीं Steps को हम उनके बाकी फील्ड्स में भी अप्लाई कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का video. First time drawing select करने के बाद जब उसने ये रिएक्शन दिया कि ये मुझसे नहीं हो पाएगा, तो मुझे भी डाउट आ गया था कि शायद वो उससे नहीं होगा। जब मुझे ही विश्वास नहीं है अपनी बेटी पे तो ऑब्वियसली उसका Confidence मैं बिल्डअप नहीं कर पाऊंगी। तो यहाँ पे स्टेप 1 आता है कि कन्विंस योरसेल्फ फर्स्ट, यानी कि हमें पहले अपने बच्चे पे विश्वास होना चाहिए, हमें खुद कन्विंस्ड होना चाहिए कि ये ड्राइंग उसके लिए सही है, एज अप्रोप्रिएट है, हम उसको सिखा सकेंगे। तो अगर हमें अपने आप पर विश्वास होगा तो डेफिनेटली हम वो विश्वास अपने बच्चे में भी जगा पाएंगे। उसके बाद स्टेप 2 हमारा आता है कि हमारे कन्विंस होने के बाद हमें बच्चे को भी कन्विंस करना है ट्राई करने के लिए, क्योंकि अगर वही कन्विंस नहीं है और हमेशा उसे ये लगता रहेगा कि उससे नहीं होगा तो वो डेफिनेटली नहीं करेगा, ट्राई भी नहीं करेगा। इसके लिए रिवॉर्ड का जो तरीका होता है मुझे उसको यूज़ करना पड़ा था। यानी कि बहुत दिन से मेरी बेटी 8 and 1 जो राइटिंग बोर्ड होता है उसका डिमांड कर रही थी, तो मैंने उसको बोला कि 7 डेज़ का तुम हार्डवर्क करो और तुम्हें वो बोर्ड मिल जाएगा। तो यहाँ पे एक और चीज़ नोटिस करने वाली बात है कि मैंने उसे विनिंग के बारे में नहीं बताया था कि तुम जब विन होगी तभी तुम्हें बोर्ड मिलेगा। मेरा बस यहाँ पे एक ही मोटिव था उसको ये ग्रीड देने का कि वो हार्डवर्क को समझे कि हार्डवर्क करने के बाद भी बच्चों को रिवॉर्ड मिल सकता है। उसके बाद स्टेप 3 आता है कि बच्चे को अगर किसी भी चीज़ में इंटरेस्ट दिलाना है तो आपको भी उसमें इंटरेस्ट दिखाना पड़ेगा। तो अगर मैं बच्चे को अकेले ड्राइंग करने के लिए छोड़ देती और अगर मैं अपने काम में बिजी हो जाती तो शायद वो प्रैक्टिस भी नहीं करती और वो एक दो बार उससे रॉन्ग होता, उसके बाद वो दोबारा नहीं करती। उसके बाद फोर्थ स्टेप आता है कि स्टेप बाय स्टेप जाना है हमें। जैसे कि जब डॉग और गर्ल का जो ड्राइंग है उसमें आप देख सकते हैं साइड में जो फोटोज़ चल रहे हैं, तो वो उसका लाइक डे बाय डे उसका ड्राइंग चेंज होता गया था। तो उसने शुरुआत की थी, जैसे कि ये अगर ड्राइंग है तो उसने शुरुआत की थी ये पार्ट से, सिर्फ ये वाला पार्ट और टेल और ये सैंड। जब वो इतना भी बनाती थी तो उसको बहुत Confidence आता था कि हाँ वो आगे भी कर लेगी। और हर एक स्टेप पे उनकी तारीफ़ करना मत भूलिए, क्योंकि जितना आप उनको प्रेस करेंगे हर एक स्टेप के करेक्ट होने पर उतना ही उनका Confidence बिल्डअप होगा। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आता है फॉल्स प्रेज मत करिए। बहुत बार ऐसा होता है कि बच्चा मजाक में ले लेता है हर चीज़ को, उसको फॉल्स प्रेज करते हैं ताकि उसको बुरा ना लगे, तो हम उसकी तारीफ़ करते रहते हैं, तो उसे समझ में ही नहीं आएगा कि उसको कहाँ पे करेक्ट करना है अपने ड्राइंग को। तो आप उन्हें फ़न तरीके से क्रिटिसाइज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि ये जब इस तरह की ड्राइंग होती थी तो उसने एक बार बहुत लंबा सा डॉग बनाया था, बड़ा सा डॉग बनाया था, गर्ल है वो बहुत ही लंबा सा बनाया था।
तो उसमें मैंने उसको बोला कि ये बिल्कुल टाइगर और मरमेड जैसा लग रहा है। तो उसके बाद से उसको इस चीज़ का ध्यान रहा कि वो डॉग को छोटा करेगी और जो मरमेड जो गर्ल है उसको भी वो छोटा करेगी। आप थोड़ा सा प्लेफुल तरीके से बच्चे को क्रिटिसाइज़ भी कर सकते हैं। उसके बाद लास्ट स्टेप है, इन सभी Steps का जो अल्टीमेट रिजल्ट, अल्टीमेट मोटिव जो हमारा था वो हमें मिल जाता है, यानी कि बच्चे को हार्डवर्क का इंपॉर्टेंस समझ में आ जाता है। अभी तक उस ड्राइंग कॉम्पिटिशन का रिजल्ट नहीं आया है, लेकिन उसका वो 8 in 1 board उसके पास है क्योंकि उसको हार्डवर्क पे रिवॉर्ड मिला है। इस तरह के ही Steps हम उनके बहुत से फील्ड्स में, अलग अलग फील्ड्स में ये अप्लाई कर सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर इस तरह के और वीडियोस देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। अभी के लिए just stay safe, stay healthy, thank you.